हेलो बच्चों, मैं हूं आपकी हिंदी टीचर और मेरे क्लास में आप सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत है। आज मैं आप लोगों के समक्ष कबीरदास जी द्वारा रचित एक पद को लेकर उपस्थित हूँ और वह पद है बहुरि नहीं आवना यह देस। तो आज इस पद को पढ़ाने से पहले मैं आप लोगों को यह बता दूं कि कबीरदास जी से संबंधित बहुत सारे वीडियो जो है मेरे चैनल पर अपलोड हो चुके हैं और उन सारे वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। और जिन बच्चों ने इस वीडियो को अभी तक नहीं देखा है वे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके लिंक को क्लिक करके वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए आरंभ करती हूँ। तो हमेशा की तरह मैं सबसे पहले इस पद को पढ़कर सुनाऊंगी, फिर कठिन शब्द के अर्थ को बताने के बाद ही मैं पंक्ति की व्याख्या करूँगी और व्याख्या के बाद मैं इसका विशेष भी बता दूंगी। तो चलिए आरंभ करती हूँ। देखिए, बहुरि नहीं आवना यह देस, जो जो गए बहुरि नहीं आए, पठवत ना ही संस। यहाँ पर देखिए संस लिखा हुआ है, किंतु कहीं कहीं संदेश भी लोग बोलते हैं, ठीक है। सुरनर मुनि अरु पीर औलिया, देवी देव गणेश, धरि धरि जन्म सबै भर में है, ब्रह्मा विष्णु महेश। जोगी जंगम ओ सन्यासी दिगंबर दरवेश, चुंडित मुंडित पंडित लो सरग रसातल शेष। ज्ञानी गुनी चतुर अरु कविता राजा रंक नरेश, को राम को रहीम बखाने को कहे आदेश। नाना वेश बनाए सबै मिली ढूंढी फिरे चहुदेश। कहे कबीर अंत न पै हो बिन सतगुरु उपदेश। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहती हूँ कि कबीरदास जी पढ़े लिखे नहीं थे। तो पढ़े लिखे नहीं होने के कारण उन्होंने कोई रचना लिखी नहीं है। वो अपनी वाणी के माध्यम से अपनी बात कहते थे। कबीरदास जी की वाणी, उनके उपदेश को लिखने वाले उनके शिष्य थे। यही कारण है कि आज जब हम लोग उनके पद को पढ़ते हैं तो बहुत सारे शब्द को पढ़कर खुद सोच में पड़ जाते हैं कि कौन सा शब्द सही है और कौन सा शब्द गलत है। ऐसा हर जगह नहीं है, लेकिन कहीं-कहीं है। जैसे कि यहाँ पर मैंने अभी आप लोगों को पढ़कर सुनाया संस, लेकिन जब आपने बहुरि नहीं आवना यह देस भजन को सुना होगा तो वहाँ पर देखे हो, तो वहाँ पर आपने सुना होगा कि वहाँ पर संदेश कहा जा रहा है। तो यदि संदेश शब्द हो तो भी इसका अर्थ सही लगता है, और अगर संस यानी सांस के अर्थ में है तो भी इसका अर्थ सही लगता है। तो ऐसी कोई कठिन बात नहीं है, लेकिन इसे आपको समझ लेना चाहिए। तो इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। मैंने आप लोगों को इसलिए बतलाया कि ताकि आप लोगों को बाद में ऐसा ना लगे कि मैडम ने गलत बता दिया। तो इस तरह से शब्दों का हेरफेर होने के कारण अर्थ भी बदल जाता है कभी-कभी। अब चलिए मैं कठिन शब्द के अर्थ को बता दूं।
देखिए, कठिन शब्दों के अर्थ, बहुरी यानी फिर, आवना यानी आना, जन्म लेना, या देश माने इस देश यानी धरती को कहा गया है, पठवत माने भेजना, संस मतलब सांस, सूर्य यानी देवता, अरु मतलब और, पीर औलिया माने पहुँचे हुए फकीर यानी मुसलमान मत के सिद्ध लोग को कहा जाता है पीर औलिया। धरी धरी माने धारण कर, सबे माने सभी, भर में मतलब भ्रम में पड़ना। जोगी यानी नाथपंथी कनफटा साधु को कहा जाता है जोगी। जंगम जो सच्चे ज्ञान से संपन्न है, किंतु व्युत्पत्ति के अनुसार इसका अर्थ है जो चलता है, जंगम कहा जाता है जो चल, जो चलते हुए, जो चलता है उसे जंगम कहा जाता है। स्थावर यानी स्थिर, इसलिए जंगम का विलोम क्या है? स्थावर है। दिगंबर यानी दिशा ही जिसका अंबर अर्थात वस्त्र है। दरवेश यानी फकीर। चुंडित यानी चुनिंदा, खास निर्वाचित लोग, यानी समाज के कुछ खास लोग, चुनिंदा लोग को चुंडित कहा गया है। मुंडित यानी जिसका सिर मुंडा हुआ हो उसे मुंडित कहा गया है। पंडित यानी विद्वान को कहा गया है। सरग यानी स्वर्ग, सातल मतलब पाताल। चतुर यानी चालाक, रंग कहा जाता है गरीब को। बखाने यानी वर्णन करना, नाना भेष बनाए का तरह तरह का रूप वेश धारण। चहु मने चारों तरफ, पैहू मने पाना, सदगुरु अर्थात सच्चा गुरु। चलिए मैं इस पद की व्याख्या करती हूँ। तो सबसे पहले मैं इस पद का प्रसंग आप लोगों को बताती हूँ। इस पद का प्रसंग यह है कि ईश्वर को अनुभव करने के लिए एक सच्चे गुरु का होना अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि एक सच्चा गुरु ही अपने ज्ञान के आलोक में हमारे अंधकार युक्त, अज्ञान युक्त मार्ग को रोशनी दिखाता है। यदि हमें एक सच्चे गुरु की प्राप्ति ना हो तो हम इस संसार सागर को भी पार नहीं कर सकते हैं और इस पृथ्वी पर जन्म लेकर भटकते हुए ही जीवन यापन करते हैं और इस संसार को छोड़कर चले जाते हैं और पुनः इस संसार में कभी आ नहीं सकते, क्योंकि कबीरदास जी के अनुसार इस संसार में पुनः किसी का आना नहीं हुआ है। जो व्यक्ति संसार को छोड़कर चले गए हैं वे कभी इस धरती पर वापस नहीं आए। ये कबीरदास जी का विचार है। बहुरि नहिं आवना या देस। कबीरदास जी कहते हैं बहुरी यानी फिर से, नहीं मतलब नहीं, आवना माने आना, या देश इस देश यानी इस धरती पर, इस धरती को छोड़कर चले जाने के बाद पुनः फिर से इस धरती पर आना नहीं होता है। पुनः इस धरती पर हमारा जन्म होगा या नहीं होगा ये तो हम जानते ही नहीं हैं। यानी हमें यह जानना होगा कि हमने जो इस धरती पर जन्म ग्रहण किया है तो इस जीवन का हम सदुपयोग करें, क्योंकि यह जन्म हमें बार-बार नहीं मिलेगा। क्योंकि इस संदर्भ में कबीरदास जी का एक दोहा है जिसे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं।
जो जो गए बहुरी नहीं आए, पठवत नाही संस। कबीरदास जी का कहना है कि जो जो यानी जो व्यक्ति गए मने चले गए, बहुरी मने फिर नहीं आए, जो व्यक्ति इस संसार को छोड़कर चले गए वे पुनः इस धरती पर नहीं आए। पठवत ना ही संस। अब देखिए यहाँ पर अर्थ क्या है कि उन्हें सांस देकर नहीं भेजा गया, उन्हें सांस देकर नहीं पठवत मने भेजना, ना ही मतलब नहीं, संस मतलब सांस, यानी उनमें सांस नहीं दिया गया, सांस भरकर नहीं भेजा गया, यानी उन्हें जीवन पुनः नहीं मिला। एक बार जिसने देह त्याग कर दिया उस देह में पुनः सांस वापस नहीं आई, उन्हें उनके शरीर में पुनः सांस देकर उन्हें इस धरती पर नहीं भेजा गया, यानी उसका जन्म पुनः धरती पर नहीं हुआ। सूर नर मुनि अरु पीर औलिया देवी देव गणेश। सूर्य यानी ईश्वर, नर मने मनुष्य, मुनि मतलब ऋषि मुनि जो कहते हैं, अरु मतलब और, पीर या औलिया मतलब पहुँचे हुए फकीर, देवी देवता और गणेश, यानी इतने सारे यहाँ पर नाम उल्लेख किए गए हैं। धरी धरी जन्म सबे भर में है, सबने क्या किया है, जन्म धारण किया, शरीर धारण किया, लेकिन सबे भर में है, सभी भ्रम में रहे, सभी संसार में भटकते रहे, माया मोह के चक्कर में भटकते रहे, माया मोह में फंसे रहे। ब्रह्मा विष्णु महेश, ब्रह्मा विष्णु महेश भी इससे बचे नहीं हैं, यानी सभी देवी देवता, मनुष्य, ऋषि मुनि, पीर औलिया सबने इस संसार में जन्म ग्रहण किया है और माया मोह के बंधन में बंध कर इस संसार में क्या हुए, भटकते रहे, उन्हें कहीं भी ईश्वर की प्राप्ति नहीं हुई। यानी माया के बंधन में हर किसी को बंधना पड़ा और बंध करके क्या हुए, उन्होंने अपने जीवन को माया के बंधन में ही बंधा हुआ गुजार दिया। जोगी जंगम और सन्यासी दिगंबर दरवेश, इसके साथ कबीरदास जी क्या बताते हैं, जो जोगी हैं, जैसे नाथपंथी जोगी, जंगम यानी जो ज्ञान से संपन्न है, सन्यासी, दिगंबर, दरवेश। दिगंबर किसे कहा जाता है, जैन धर्म के जो होते हैं सन्यासी उनको दिगंबर कहा जाता है। दरवेश यानी साधु फकीर, मुंडित यानी समाज के कुछ चुनिंदा लोग, मुंडित, ज्ञानी, जितने भी लोग हैं, यानी स्वर्ग और पाताल हर जगह कहीं भी कुछ बाकी नहीं है। ये सारे लोग क्या कर रहे हैं, उनकी स्थिति ठीक उसी तरह से है कि संसार में जन्म ग्रहण करते हैं और भ्रम में पड़कर इधर उधर भटकते। तो भ्रम क्या है, माया। ज्ञानी गुनी चतुर अरु कविता राजा रंक नरेश। इसके साथ ही साथ जो ज्ञानी जन है, गुणवान है, चतुर है और उस कविता यानी जो कवि हैं, राजा, गरीब, महाराजा, नरेश, ये सारे लोग हैं, ये सभी क्या है, भ्रम में ही भटकते हैं, भ्रम में ही फंसे रहते हैं, माया में ही फंसे रहते हैं।
को राम को रहीम बखाने को कहे आदेश। कोई राम की बात करता है तो कोई रहीम की बात करता है, और कोई क्या कहता है, आदेश यानी ईश्वर की आज्ञा की बात करता है। नाना भेष बनाए सबे मिली ढूंढी फिरे चहुँ देश। और इस प्रकार क्या होता है, हम इस संसार में क्या देखते हैं, सभी लोग नाना वेश धारण करके, नाना रूप धारण करके क्या कर रहे हैं, भटक रहे हैं, ढूंढ रहे हैं। किसे ढूंढ रहे हैं? ईश्वर को ढूंढ रहे हैं। और ढूंढे फिरे चहुँ देश, और पूरे संसार में ईश्वर को ढूंढ रहे हैं कि न जाने ईश्वर उन्हें कब कहाँ मिल जाए। लेकिन होता क्या है, कहे कबीर अंत ना पै हो बिन सतगुरु उपदेश। तो ईश्वर को ढूंढ तो रहे हैं, लेकिन उन्हें मालूम नहीं है कि किस मार्ग से चल करके ईश्वर को पाया जा सकता है, इसलिए वे भटक रहे हैं, भ्रम में पड़े हुए हैं। यहाँ पर कबीरदास जी कहते हैं कि कहे कबीर अंत ना पे हो, कि कबीरदास जी कहते हैं कि अंत ना पे हो माने उन्हें अंत नहीं मिला, ईश्वर का स्वरूप का पता ही नहीं चला। क्यों नहीं पता चला? क्योंकि उन्हें सच्चे गुरु की प्राप्ति नहीं हुई। यदि उन्हें सच्चे गुरु की प्राप्ति हो जाती तो वे ईश्वर को अनुभव कर सकते थे, लेकिन सच्चे गुरु के अभाव में, सच्चे गुरु के ज्ञान के अभाव में उन्होंने ईश्वर को समझ नहीं पाया, ईश्वर को अनुभव नहीं कर पाया। तो यही बात कहा गया है, कहे कबीर अंत न पे हो बिन सतगुरु उपदेश। कबीरदास जी कहते हैं कि सच्चे गुरु के उपदेश के बिना कोई भी व्यक्ति ईश्वर के स्वरूप को नहीं समझ सकता है। तो कबीरदास जी कहते हैं कि सच्चे गुरु के उपदेश के बिना, सच्चे गुरु के ज्ञान के बिना हम ईश्वर को समझ नहीं पाते हैं, ईश्वर के स्वरूप को जान नहीं पाते हैं, ईश्वर को अनुभव नहीं कर सकते हैं। यानी ईश्वर को अनुभव करने के लिए हमें किसकी आवश्यकता है? एक सच्चे गुरु की आवश्यकता है। इसीलिए कबीरदास जी ने कहा है, गुरु गोविंद खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। कि ईश्वर से श्रेष्ठ तो गुरु है, क्योंकि ईश्वर तक पहुंचने का रास्ता कौन बतलाता है? गुरु ही बतलाता है। ईश्वर की पहचान कराने वाला गुरु ही है, इसलिए गुरु गोविंद से श्रेष्ठ है। तो अब चलिए मैं इसका विशेष बतला दूं। विशेष पहला, प्रस्तुत पद में कबीरदास जी ने यह बतलाया है कि आज तक संसार में कोई दोबारा नहीं आया है। दूसरा, कबीरदास जी ने इस पद में सदगुरु उपदेश के महिमा को बतलाया है कि बिन सदगुरु के उपदेश के कोई भी संसार सागर का अंत या था नहीं पा सकता है। यानी संसार सागर का था पाना या ईश्वर की था पाना यह गुरु के उपदेश के बिना संभव है ही नहीं।
तीसरा, सदगुरु ही अपने ज्ञान के द्वारा हमारा मार्गदर्शन करते हैं, उनके बिना हमारा हृदय अज्ञानता के अंधकार में डूबा रहता है। यानी माया मोह का विनाश भी कब होता है? सदगुरु के उपदेश के माध्यम से। जब सदगुरु के उपदेश को हम अपनाते हैं तभी हम माया मोह के बंधन से बाहर निकलते हैं, अन्यथा इस संसार में भटकते ही रह जाएंगे। चौथा, प्रस्तुत पद में अनुप्रास अलंकार का सुंदर प्रयोग मिलता है। पांचवा, काव्य भाषा सदुकड़ी है, इसे पंचमेल खिचड़ी भी कहा जाता है। तो ये है विशेष। तो उम्मीद करती हूँ कि आज मैंने कबीरदास जी के इस पद का अर्थ जिस तरह से आप लोगों को समझाया है यह आप लोगों को समझ में आ गया होगा। फिर भी यदि कहीं कुछ समझने में दिक्कत हुई हो तो कमेंट अवश्य करें, वीडियो को लाइक करें, सभी पढ़ने वाले विद्यार्थियों में इसे शेयर तो ज़रूर करें। जो बच्चे मेरे चैनल पर नए हैं वे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन उन्हें समय समय पर मिल सके। तब तक पढ़ते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आप सभी बच्चों के साथ है। धन्यवाद।